क्या ये quadratic equation होगा? आप बोलोगे भैया बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है, और इक्वेशन के केस में इन्हें बोला जाता है roots of the quadratic equation. और जिन पॉइंट्स पे ये एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, मान लो अल्फा और बीटा है, मान लो यहाँ पे अल्फा है और ये बीटा है, ये quadratic equation है, बिल्कुल है, यहाँ पे पावर कितनी है, टू है। हेलो my आयोटास, मेरा नाम है कुलदीप भंडारी और प्यार से बच्चे मुझे कुल्लू भैया के नाम से भी जानते हैं। एंड आज के इस सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं quadratic equation के इंट्रोडक्शन और उसके स्टैंडर्ड फॉर्म के बारे में। तो quadratic equation का जो बेसिक है वो हम आज के इस लेक्चर में जानेंगे कि क्या बेसिक है और किस तरीके के आपके पास एक्सप्रेशंस होते हैं quadratic equation के। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के साथ। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया, मेक श्योर लाइक कर दो, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दो, और चैनल पर अगर नए हो, अभी अभी आए हो या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि सही टाइम पे एक रिलेवेंट जानकारी आप लोगों को मिल सके। ठीक है जी, चलो quadratic equation की अगर हम बात करें, देखो बिना टाइम वेस्ट किए मैं चीजों को सीधा सीधा मुद्दे पे आऊंगा और चीजों को बताने की कोशिश करूंगा कि क्या, क्या मतलब है quadratic equation का और कैसे आपके पास बेसिक से जो टर्म्स होती हैं वो क्या होती है। देखो quadratic equation को समझने से पहले हम इक्वेशंस को समझेंगे। जैसे हमने linear equations in two variables में समझा था कि इक्वेशंस का मतलब क्या होता है। तो इक्वेशन एक ऐसा एक्सप्रेशन होता है दोस्तों, इक्वेशन एक ऐसा एक्सप्रेशन होता है दोस्तों जिसमें आप लोगों के पास कुछ कॉन्स्टेंट्स होते हैं, कुछ कॉन्स्टेंट्स होते हैं या फिर कुछ वेरिएबल होते हैं, कुछ कॉन्स्टेंट्स होते हैं, कुछ वेरिएबल्स होते हैं, है ना, या फिर दोनों के दोनों एक साथ होते हैं। लेकिन मोर एंड इंपॉर्टेंट चीज जो होती है वो ये होती है कि आपके पास लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में कुछ चीजें होती हैं और बीच में इक्वालिटी का साइन होता है, बीच में इक्वालिटी का साइन होता है। तो उस एक्सप्रेशन को आपका इक्वेशन बोला जाता है, इक्वेशन बोला जाता है। अब जैसे हमने लीनियर इक्वेशन में समझा था कि लीनियर इक्वेशन एक ऐसा इक्वेशन होता है जहां पे आपके पास वेरिएबल, वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर होती है वो क्या होती है, वन होती है। वैसे ही quadratic equation, quadratic equation में आपके पास क्या होता है, quadratic equation एक ऐसा एक्सप्रेशन होता है जहां पे वेरिएबल की पावर, जहां पे क्या बोला मैंने, जहां पे power of variable, highest power of variable, highest power of variable, variable की जो हाईएस्ट पावर होती है वो क्या होती है, variable is one. Highest power of variable क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। तो ऐसे एक्सप्रेशन को हम लोग क्या कहते हैं, quadratic equation बोलते हैं, है ना। इक्वेशन यानी कि एक ऐसा एक्सप्रेशन जहां पे आपके पास कांस्टेंट और वेरिएबल दोनों होते हैं या दोनों में से एक भी होता है, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जहां पे एलएचएस आरएचएस आपस में बराबर होते हैं, बीच में एक इक्वालिटी का साइन होता है। और क्वाड्रेटिक का मतलब होता है एक ऐसा एक्सप्रेशन जहां पे आपके पास जो भी वेरिएबल यूज हुआ है उस वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी होनी चाहिए, वन नहीं टू होनी चाहिए। वन होती है तो लीनियर इक्वेशन एंड टू होती है तो quadratic equation. ठीक है, अब अगर मैं इसका एक एग्जांपल लिखूं, अगर मैं इसका एक एग्जांपल लिखूं और समझने की कोशिश करूं quadratic equation को, तो क्या है हमारे पास quadratic equation? जैसे एक्स स्क्वायर प्लस फोर, ये आपके पास एक quadratic equation है क्योंकि यहां पे वेरिएबल की पावर क्या है, टू है, है ना। अगर मैं आप लोगों के पास लिखूं three x square plus five x, अच्छा इक्वल्स टू जीरो या कुछ भी इक्वल्स टू जीरो, तो ये भी आपके पास एक quadratic equation है क्योंकि आपके पास देखो दो वेरिएबल है x, यहां पे x की पावर वन है, यहां पे x की पावर टू है, बट हाईएस्ट क्या है, हाईएस्ट टू है, तो ये क्या है आपके पास एक quadratic equation है। हाईएस्ट पावर चेक करना है। मान लो आप लोगों के पास है minus five x square plus two x plus three equals to zero, ये एक एक्सप्रेशन है। हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल अभी भी कितनी है, वन है, टू है, तो इसका मतलब ये भी क्या है आपके पास एक quadratic equation है, ठीक है। अच्छा, अगर मान लो मेरे पास है x की power three plus five x square plus six equals to zero, क्या ये quadratic equation होगा? क्या ये quadratic equation होगा? आप बोलोगे भैया बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि यहां पे वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री है, तो ये quadratic equation नहीं है, ये quadratic equation नहीं है। तो quadratic equation एक ऐसा एक्सप्रेशन होता है दोस्तों जहां पे वेरिएबल की हाईएस्ट पावर क्या है, वन होनी चाहिए। वेरिएबल की हाईएस्ट पावर क्या होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। अब अगर मैं अपने इस quadratic equation के जनरल फॉर्म की बात करूं या स्टैंडर्ड फॉर्म की बात करूं, स्टैंडर्ड फॉर्म की बात करूं, स्टैंडर्ड फॉर्म यानी कि जनरल फॉर्म जो होता है वो कैसा होता है, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड फॉर्म। आपके पास कोई भी quadratic equation हो उसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है बेटा वो होता है a x square plus b x plus c equals to zero. ये किसी भी quadratic equation का एक स्टैंडर्ड फॉर्म होता है। अब यहां पे आप अगर ए की जगह पे वन रखोगे, बी की जगह पे जीरो रखोगे और सी की जगह पे फोर रखोगे तो आपके पास ये वाला एक्सप्रेशन बन जाएगा। ए की जगह पे थ्री रखोगे, बी की जगह पे फाइव रखोगे, सी की जगह पे जीरो रखोगे तो ये एक्सप्रेशन बन जाएगा। ए की जगह पे माइनस फाइव रखोगे, बी की जगह पे टू रखोगे, सी की जगह पे थ्री रखोगे तो ये एक्सप्रेशन बन जाएगा। इसी तरीके से आप ए, बी और सी की वैल्यूज को अलग अलग सब्सटीट्यूट कर सकते हो। और यहां पे ए, बी और सी जो होता है it can be any real number, ये कुछ भी हो सकता है, कोई भी रियल नंबर हो सकता है, चाहे वो रेशनल हो चाहे वो इरेशनल हो। बस एक बात ध्यान रखना कि कभी भी ए जीरो के बराबर नहीं होगा, ए जीरो के अलावा कुछ भी हो सकता है। बी सी तो जीरो हो सकता है, बी भी जीरो हो सकता है, सी भी जीरो हो सकता है, बट ए जीरो के अलावा कुछ भी हो सकता है, डेसिमल हो सकता है, फ्रैक्शन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ए जीरो क्यों नहीं हो सकता? अगर देखो मैं ए को जीरो रख दूं तो ये क्या हो जाएगा, zero into x square plus b x plus c.
equals to zero. तो ये तो पूरा का पूरा जीरो हो गया, तो ये क्या बन गया, b x plus c equals to zero. क्या अब ये quadratic equation नजर आ रहा है आपको? क्या ये quadratic equation नजर आ रहा है? नहीं भैया, ये तो लीनियर इक्वेशन बन गया, ये तो लीनियर इक्वेशन बन गया। तो ए कभी भी जीरो नहीं होगा इसमें, ए कभी भी जीरो नहीं होगा। क्यों? रीजन है, ठीक है जी। चलो, तो ये बहुत सिंपल सा बेसिक है quadratic equation का, ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्म है दोस्तों, और मतलब मैंने आपको बता दिया है। अब quadratic equation में सबसे पहला जो डाउट होता है बच्चों का वो ये होता है कि भैया ये तो हमने पॉलिनॉमियल्स में भी पढ़ा था, पॉलिनॉमियल्स में और इक्वेशन में क्या फर्क होता है, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल में और एक quadratic equation में क्या फर्क है भैया, क्या फर्क है? देखो पॉलिनॉमियल्स जो होते थे वो सिर्फ ऐसे होते थे, two x square plus three x plus four, सिर्फ ऐसा आपके पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल होता है। लेकिन अगर मैं बात करूं इक्वेशन की, two x square plus three x plus four बराबर किसके है बेटा, जीरो के है, जीरो के। तो एक इक्वेशन कब होता है जब बीच में इक्वालिटी का साइन हो। अगर इक्वालिटी का साइन नहीं है तो वो सिंपल आप लोगों के पास एक पॉलिनॉमियल कहलाता है। ठीक है भैया, ठीक है, चलो, तो ये आप लोगों के पास quadratic equation होता है और पॉलिनॉमियल। फिर एक और चीज आती है, फिर एक और चीज आती है बेटा, फिर आता है इसका सॉल्यूशन। लेकिन सॉल्यूशन हम नेक्स्ट उसमें करेंगे जब हम इसके मेथड सीखेंगे सॉल्यूशन वाले, है ना। जस्ट अ सेकेंड, हाँ एक काम करते हैं, सॉल्यूशन बता ही देता हूं मैं आपको क्या मतलब होता है सॉल्यूशन का, है ना, कैसे निकालना है वो तो अगले उसमें देखेंगे। लेकिन solution of quadratic equation, solution of quadratic equation, क्या मतलब है Solution of quadratic equation? भैया मान लो कोई भी quadratic equation है आपके पास, मान लो कोई भी quadratic equation है आपके पास, x square plus four x plus four, x square plus four x plus four, मान लो आपके पास ये quadratic equation है बराबर जीरो के। इस quadratic equation के अगर मैं सॉल्यूशन की बात करूं, इस quadratic equation के अगर मैं सॉल्यूशन की बात करूं, सॉल्यूशन की बात करूं, तो इसका सॉल्यूशन का मतलब क्या होगा? सॉल्यूशन का मतलब होगा कि x की वो वैल्यू, x की वो वैल्यू जो आपका पूरा इक्वेशन जीरो बना दे। अब मान लो मैंने x की जगह पे टू सब्सटीट्यूट कर दिया, माइनस टू सब्सटीट्यूट करते, एक काम करते, मान लो x की जगह पे आ, हाँ माइनस टू अगर मैं सब्सटीट्यूट कर दूं, x की जगह पे अगर मैं माइनस टू सब्सटीट्यूट कर दूं तो ये हो जाएगा आपके पास कितना, माइनस टू का power two plus four into minus two plus four, देखते हैं कितना आता है आंसर। तो ये हो जाएगा टू, माइनस टू की पावर टू कितना हो जाएगा फोर, फोर इंटू माइनस टू कितना हो जाएगा माइनस एट प्लस फोर, चार और चार कितना हो जाएगा बेटा आठ, आठ माइनस आठ कितना हो जाएगा आपके पास जीरो। यानी कि x की वैल्यू अगर मैं माइनस टू सब्सटीट्यूट करूंगा तो इस quadratic equation का आंसर कितना आ गया बेटा, जीरो आ गया। इस quadratic equation का आंसर कितना आ गया? जीरो। यानी कि माइनस टू जो है, माइनस टू जो है is the solution, is the root, roots of, of x square plus four x plus four. इस quadratic equation का ये क्या है बेटा? रूट्स है, रूट्स है। जैसे पॉलिनोमियल्स में हम पढ़ा करते थे क्या? जीरोस। यहां पे देखो पॉलिनोमियल के केस में ये होता है जीरोस, और इक्वेशन के केस में इन्हें बोला जाता है roots of the quadratic equation. ठीक है, तो इस quadratic equation का रूट क्या है? Minus two. अब मान लो मेरे पास कोई quadratic equation है x square plus x square minus four equals to zero, ये quadratic equation है बेटा। अब यहां पे अगर मैं x का वैल्यू प्लस टू सब्सटीट्यूट करूं तो देखो आंसर कितना आता है, टू का स्क्वायर माइनस फोर, टू का स्क्वायर फोर होता है, फोर माइनस फोर कितना हो जाएगा, जीरो आ गया। ठीक है, और x की वैल्यू अगर मैं माइनस टू सब्सटीट्यूट करूं, x की वैल्यू अगर मैं माइनस टू सब्सटीट्यूट करूं तो माइनस टू का पावर टू माइनस फोर, यानी कि माइनस टू की पावर टू फोर हो जाएगा, माइनस फोर कितना हो जाएगा, जीरो आ गया। यानी कि x की वैल्यू चाहे आप टू सब्सटीट्यूट करो या माइनस टू सब्सटीट्यूट करो, आंसर आपका कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है दोनों केसेस में। तो इसका मतलब क्या है, इस quadratic equation के ये दोनों, ये दोनों क्या है, रूट्स हैं। ये दोनों के दोनों क्या हैं, रूट्स हैं। ये दोनों के दोनों क्या हैं, roots of this quadratic equation. भैया अब यहां से ना एक और चीज समझ में आएगी, यहां से ना आपको एक और चीज समझ में आएगी कि अगर आपके पास कोई भी quadratic equation है, अगर आपके पास कोई भी quadratic equation है, अगर आपके पास कोई भी quadratic equation है तो उस quadratic equation के, उस quadratic equation के मैक्सिमम, मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम टू रूट्स होंगे। मैक्सिमम कितने रूट्स होंगे किसी भी quadratic equation के? दो रूट्स होंगे, दो रूट्स होंगे। कोई भी quadratic equation है उस quadratic equation के मैक्सिमम कितने रूट्स होंगे? दो रूट्स होंगे। अब भैया इनके थोड़े एक एक मतलब जैसे हम उसमें किया करते थे ना पॉलिनोमियल्स में अल्फा और बीटा और इस तरीके से। अब अगर मैं इनके ग्राफ की बात करूं तो हमेशा कोई quadratic equation का जो ग्राफ होगा बेटा वो कैसा ग्राफ बनाएगा? पैराबोला ग्राफ बनाएगा, पैराबोला ग्राफ बनाएगा, पैराबोला ग्राफ बनाएगा, पैराबोला ग्राफ बनाएगा। जैसे मान लो, मान लो ये आपके पास एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है, तो ये पैराबोला कैसा बनेगा? ये पैराबोला बनेगा या तो ऐसा बनेगा या तो ये पैराबोला कैसा बनेगा, नीचे की तरफ बनेगा, नीचे की तरफ बनेगा, नीचे की तरफ बनेगा, है ना, या तो ऊपर की तरफ बनेगा या तो नीचे की तरफ बनेगा। अब हमेशा याद रखना अगर a का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, तो ये ग्राफ कैसा बनेगा, ऊपर की तरफ मूव करेगा। लेकिन अगर a का वैल्यू लेस देन जीरो है, a का वैल्यू अगर लेस देन जीरो है तो ये ग्राफ का मुंह कैसा होगा, नीचे की तरफ होगा।
छोटा छोटा एक मार्क्स का सवाल आ जाता है कभी कभार। और जिन पॉइंट्स पे ये एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, मान लो अल्फा और बीटा है, मान लो यहाँ पे अल्फा है और ये बीटा है, तो इस quadratic equation के रूट्स जो हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे बेटा, एक हो जाएगा अल्फा और एक हो जाएगा बीटा। अब कभी कभार ये जो ग्राफ होता है ना, ये जो ग्राफ होता है ये इस तरीके से भी बनता है। देखो मान लो ये इस तरीके से भी बनता है, इस तरीके से भी बनता है, ऐसा सिर्फ एक पॉइंट पे टच करेगा, सिर्फ एक पॉइंट पे टच करेगा। जरूरी नहीं है ओरिजिन पे ही टच करे, जरूरी नहीं है ओरिजिन पे ही टच करे, ये कहीं और पे भी टच कर सकता है, ऐसे सिर्फ एक पॉइंट पे टच करे। इसका मतलब क्या है, इसका सिर्फ एक रूट है, एक रूट है, एक रूट है, क्योंकि ये ओरिजिन को, एक्स एक्सिस को सिर्फ एक पॉइंट पे टच कर रहे हैं। जरूरी नहीं है ऊपर के ऊपर की तरफ करे, नीचे की तरफ भी कर सकता है, सिर्फ एक पॉइंट पे टच ऐसे भी कर सकता है, ठीक है। ये जो ग्राफ है ना बेटा, कभी कभार ये ऐसा भी होता है कि एक्स एक्सिस को एक भी पॉइंट पे टच ना करे, या तो ऊपर की तरफ या तो नीचे की तरफ, ऐसे ऐसे। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है नो रूट्स, इस quadratic equation के एक भी रूट्स नहीं है। इसके बारे में डिटेल में हम अपने quadratic equation के लेक्चर नंबर फोर में पढ़ेंगे, जहां पे मैं आपको इनका नेचर के बारे में बताऊंगा, roots, nature of the roots. But अभी यहां पे ये समझो कि सॉल्यूशन या फिर रूट्स का मतलब क्या होता है कि जो वैल्यू की, वेरिएबल की वैल्यू पूरे के पूरे quadratic equation को जीरो बना दे, वो आपका roots of the quadratic equation कहलाता है। ठीक है भैया, सब समझ में आ गया। अब बहुत बेसिक सा सवाल आता है आप लोगों के पास एक मार्क्स का, which of the following is a quadratic equation, इनमें से कौन सा quadratic equation है। तो अगर मैं बात करूं पहले वाले की, अगर मैं बात करूं पहले वाले की, तो आपके पास क्या है बेटा, x plus two का whole cube, x plus two का होल क्यूब एलएचएस में। तो x plus two का होल क्यूब अगर मैं ओपन करूं, x cube plus a cube plus b cube plus three into a into b bracket के अंदर a प्लस बी, और आरएचएस में कितना है, एक्स क्यूब माइनस आठ। देखो एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट गया, दो की पावर तीन कितना हो जाएगा आठ, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स एक्स हो जाएगा, ब्रैकेट के अंदर टू एक्स प्लस थ्री होगा। आपको सॉल्व करना, ये मत देखना कि यार यहाँ पे वेरिएबल की हाईएस्ट पावर तीन है, कट गया ना तीन तो, है ना, तो ये हो जाएगा आठ, ये वाला आठ भी इधर ले आओ, सिक्स इंटू दो हो जाएगा बारह एक्स स्क्वायर प्लस छह दूनी छह तिया अट्ठारह एक्स, है ना, प्लस आठ इक्वल्स टू जीरो। तो ये आपके पास आ जाएगा बारह एक्स स्क्वायर प्लस अट्ठारह एक्स और आठ और आठ सोलह इक्वल्स टू जीरो। तो ये आपके पास क्या quadratic equation है? हाँ, वेरिएबल की हाईएस्ट पावर क्या है, टू है, तो इसका मतलब क्या है, quadratic equation है। यहां पे ए का वैल्यू टू है, बी का वैल्यू चेक करेंगे अट्ठारह है और सी का वैल्यू कितना है, सोलह है।
बस बहुत सिंपल सी कहानी है ना। दूसरा सवाल अगर मैं देखूं, आपके पास क्या है, x plus one का होल स्क्वायर और इधर क्या है, ये है। तो x plus one का होल स्क्वायर अगर मैं खोलूं तो a square plus b square plus two into a x plus one upon x. अब ये two into x plus one upon x पूरा का पूरा इधर उठा के ले आओ तो माइनस हो जाएगा, two into x plus one upon x, और ये थ्री भी इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, इधर बच गया जीरो। ये तो कैंसिल हो जाएंगे आपस में, लेकिन ये क्या बच गया आपके पास, x square plus one upon x square minus three equals to zero. अब आप बोलोगे भैया वेरिएबल की पावर कितनी है, हाईएस्ट पावर कितनी है, टू है, तो ये भी quadratic equation होगा। नहीं बेटा, आपके पास ये क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस, ये अगर कभी भी वेरिएबल डिनोमिनेटर में हो उसको ऊपर भेजो, उसको ऊपर भेजो, ऊपर जाके ये क्या हो जाएगा, पावर माइनस टू हो जाएगा। माइनस टू जो होता है आपके पास, अब आप बोलोगे भैया हाईएस्ट पावर तो ये है, लेकिन क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है? आपके पास ये इस फॉर्मेट में है, a x square plus b x की power minus two plus c equals to zero. क्या quadratic equation इस फॉर्मेट का होता है? क्या quadratic equation इस फॉर्मेट का होता है? नहीं होता है। तो ये आप लोगों के पास quadratic equation नहीं होगा, ये होगा। एक और चीज को समझो बेटा, quadratic equation के जो फॉर्मेट होते हैं वो होते हैं a x square plus b x plus c. एक तो ये होता है, एक quadratic equation का होता है बेटा a x square plus b x equals to zero, जहां पे सी की वैल्यू जीरो है। एक होता है आपके पास a x square plus c equals to zero, जहां पे b की वैल्यू जीरो होती है, है ना। यहां पे कोई भी जीरो नहीं है, यहां पे c zero है, यहां पे when c equals to zero, when b equals to zero, a कभी भी जीरो नहीं होगा। तो इस फॉर्मेट में तो कोई भी quadratic equation आपका नहीं होता है। ठीक है भाई, चलो आगे आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बहुत बेसिक बेसिक से सवाल की तरफ। Find the value of a and b for which x is equals to three by four and x is equals to minus two are the roots of this equation. ये प्लस है शायद, है ना। A x square plus b x plus six equals to zero. तो आपको a और b की वैल्यू निकालनी है। अगर थ्री बाई फोर और माइनस टू इसके क्या है, रूट्स है, तो रूट्स होंगे तो a x square plus b x plus six equals to zero. अगर इसका रूट थ्री बाई फोर है बेटा, अगर इसका रूट थ्री बाई फोर है तो इसका मतलब क्या है कि इस इक्वेशन में अगर मैं थ्री बाई फोर सब्सटीट्यूट करूंगा तो पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा। तो a into three by four का square plus b into three by four plus six equals to zero. तो ये हो जाएगा a three का स्क्वायर करोगे नाइन, फोर का स्क्वायर करोगे sixteen plus b three by four plus six equals to zero. तो अब अगर मैं इसके डिनोमिनेटर में लूं तो ये हो जाएगा सोलह, ऊपर हो जाएगा nine into a nine a plus four four, इसको नीचे भी मल्टीप्लाई कराओगे ऊपर भी, फोर थ्री जा twelve b plus sixteen six जा ninety six equals to zero. सोलह पूरा का पूरा उधर चला जाएगा तो ये आ जाएगा आपके पास nine a plus twelve b plus ninety six equals to zero. अरे भाई बहुत खतरनाक सी कैलकुलेशन है। थ्री कॉमन आ सकता है शायद यहाँ पे, थ्री कॉमन आ जाएगा तो ये आपके पास बच जाएगा कितना बेटा, three a plus four b plus thirty two, thirty two equals to zero. तो ये आपके पास लीनियर इक्वेशन बन गया, three a plus four b plus thirty two equals to zero. ये आपके पास क्या बन गया है, एक लीनियर इक्वेशन बन गया। अब भैया इसमें आप टू भी सब्सटीट्यूट करके देख लो, इसमें आप x की जगह पे माइनस टू भी सब्सटीट्यूट कर लो, x की जगह पे माइनस टू का square plus b into minus two plus छः इक्वल्स टू जीरो, तो ये हो जाएगा four a square a minus two b plus छः इक्वल्स टू जीरो। एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, b का कोएफिशिएंट इक्वल कर देते हैं। B का कोएफिशिएंट इक्वल करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस इक्वेशन को माइनस टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे हो जाएगा माइनस एट ए, ये हो जाएगा प्लस फोर बी और ये हो जाएगा माइनस सोलह और सॉरी माइनस बारह, माइनस बारह ही लिखा है, माइनस बारह इक्वल्स टू जीरो। दूसरी इक्वेशन क्या है, three a plus four b plus thirty two equals to zero. दोनों इक्वेशंस को माइनस करोगे तो साइन चेंज हो जाएंगे दूसरी इक्वेशन के। आठ और तीन माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। आठ और तीन कितना बच गया, ग्यारह ए बच गया, ये कैंसिल हो गया। इन दोनों को ऐड करूंगा तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी फोर, फोर्टी फोर बच जाएगा, है ना, इक्वल्स टू जीरो। तो ग्यारह a is equals to forty four, तो ए का वैल्यू कितना आ गया आपके पास, फोर आ गया। ए अगर आपके पास फोर आ गया तो बी भी आप निकाल लोगे, बी की वैल्यू भी निकाल लोगे, यहां से निकाल लो। ए कितना आ गया आपके पास, फोर आ गया, plus four b plus thirty two equals to zero. चार तिया बारह, बारह ऐड करोगे थर्टी टू में तो फोर्टी फोर बन जाएगा। तो four b plus forty four equals to zero, यानी कि four b is equals to minus forty four, यानी कि बी का वैल्यू कितना हो गया, माइनस ग्यारह। तो बी कितना आ गया आपके पास, माइनस ग्यारह। ए कितना आ गया, चार आ गया। बहुत बेसिक सा सवाल है ये, बहुत बेसिक सा सवाल है। Linear equation in two variable का कॉन्सेप्ट यूज हुआ है। Now which of the following is a quadratic equation, इनमें से कौन सा quadratic equation है आप लोगों के पास? तो बारी बारी से चेक करते हैं। सबसे पहला क्या है आपके पास, एक्स स्क्वायर प्लस वन। यहां पे देखो x square plus one is equals to, यहां पे क्या है, टू माइनस एक्स का होल स्क्वायर। टू का स्क्वायर करोगे बेटा फोर, एक्स का करोगे तो x square minus two two जा four x plus three. X square से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, वन को अगर मैं इधर शिफ्ट कर दूं तो इधर बच गया जीरो, चार और तीन सात, सात और एक इधर चला जाएगा तो एट, सात माइनस छह, छह माइनस फोर एक्स। क्या ये quadratic equation है? आप बोलोगे भैया पावर वन है तो ये quadratic equation नहीं होगा। दूसरे वाले को देखो, दूसरा वाला क्या है आपके पास, x cube minus x is equals to a minus b का होल क्यूब करोगे तो a cube minus b cube minus three into a into b bracket के अंदर a minus b. X cube से एक्स क्यूब कट गया, यहां पे था x माइनस एक्स, यहां पे minus one minus three x into x कितना हो जाएगा minus three x square minus three x into one कितना हो जाएगा प्लस थ्री एक्स। सब कुछ इधर ले आओ तो ये हो जाएगा plus three x square minus three x minus x पहले से था plus one equals to zero, तो ये हो जाएगा three x square minus four x plus one equals to zero. ये quadratic equation है, बिल्कुल है, यहां पे पावर कितनी है टू है, तो ये quadratic equation है। ऐसे ही इसको ओपन करोगे तो ये भी एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, ये भी इस फॉर्मेट में नहीं होगा, तो ये भी quadratic equation नहीं होगा। तो option number B is the correct one. ठीक है बड़े भाई, चलो आखिरी सवाल, आखिरी सवाल कहता है कि if x is equals to three is the root of this quadratic equation, अगर इस quadratic equation का रूट थ्री है, यानी कि x की जगह पे अगर मैं थ्री सब्सटीट्यूट करूं, यानी कि x की जगह पे अगर मैं थ्री सब्सटीट्यूट करूं तो मेरा पूरा का पूरा quadratic equation क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। यानी कि थ्री, थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा बेटा, नाइन हो जाएगा, प्लस थ्री इंटू के थ्री के हो जाएगा minus three plus nine equals to zero. Nine three का कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, और इन दोनों को सॉल्व करोगे प्लस थ्री के माइनस थ्री प्लस नाइन करोगे तो सिक्स हो जाएगा इक्वल्स टू जीरो। थ्री के प्लस सत्ताईस में छह ऐड करोगे तो थर्टी थ्री हो जाएगा इक्वल्स टू जीरो, तो three k is equals to minus thirty three, यानी कि के का वैल्यू कितना आ जाएगा माइनस ग्यारह आ जाएगा। तो के का वैल्यू कितना है बेटा माइनस ग्यारह है। ऐसे करना है इन क्वेश्चंस को, ठीक है जी। तो ये तो था यार आप लोगों के पास quadratic equation का स्टैंडर्ड फॉर्म के ऊपर कैसे सवाल आते। नेक्स्ट सेशन में हम लोगों ने सॉल्यूशन की तो बात कर ली, ये इसका सॉल्यूशन होता है, ले, लेकिन इनके सॉल्यूशंस निकालते कैसे हैं, इनके सॉल्यूशन कैसे निकालोगे किसी भी quadratic equation के, वो हम सीखेंगे नेक्स्ट सेशन में, जो कि होगा मिडिल टर्म स्प्लिटिंग या फैक्टराइजेशन मेथड। फिर उसके बाद हम सीखेंगे एक और फॉर्मूला होता है quadratic formula, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और फिर उसके बाद nature of the roots of the quadratic equation. ठीक है जी। So yes guys, this is all about for this session. बाकी I hope आप लोगों ने मजे किए होंगे आज के सेशन में। किसी को मुझे अगर इंस्टा पे फॉलो करना हो आप लोग कर सकते हो, ये मेरा इंस्टा हैंडल है। And thank you so much for joining this session. बाकी मेक श्योर uh, पढ़ते रहो, हंसते रहो एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि सही टाइम पर रिलेवेंट जानकारी मिल सके। ठीक है जी, चलो bye bye, thank you so much.